Hello everyone, KSG Shikshan के Current Capsule Daily में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे क्यों अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक विशेषज्ञ ऐसा मानते हैं कि शीत युद्धकालीन जो परिस्थितियां हैं वैसी अभी उत्पन्न होती दिख रही है। रूस और नाटो के बीच में संघर्ष जो है वो बढ़ता जा रहा है। तो उसकी एक प्रमुख घटना या जिसका प्रमुख कारण जो है वो लोग ये मानते हैं रूस और ब्रिटेन का टकराव जो काला सागर में हुआ है और नेवी और इन दोनों राष्ट्रों की नेवी के बीच में ये टकराव हुआ है। तो इसके बारे में जानेंगे, इस घटना के बारे में जानेंगे और उसके बाद में काला सागर के जो ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं वो हम लोग इस वीडियो में जानेंगे जो एग्जाम में हमें पूछे जा सकते हैं। और वीडियो के आखिरी में हमेशा की तरह एक क्वेश्चन है, प्लीज़ उसे सॉल्व कीजिएगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि ये टकराव का प्रमुख कारण क्या है। तो टकराव का प्रमुख कारण आप ये फोटो देख सकते हैं, ये रूस के नेवी के जहाज़ से ली गई है और ये ब्रिटेन की जो जहाज़ को अपनी सीमा में मानते हैं। रूस का मानना है कि ब्रिटेन का जो जहाज, जंगी जहाज़ है एच एम एस डेस्ट्रॉयर, वो उसकी सामुद्रिक सीमा में अनधिकृत रूप से प्रवेश कर गया था और उसने सीमा का उल्लंघन किया है। वहीं ब्रिटेन जो मानती है, ब्रिटेन और अन्य नाटो सदस्य जो मानते हैं वो ये मानते हैं कि वो रूस की सामुद्रिक सीमा नहीं थी, वो यूक्रेन की सामुद्रिक सीमा थी। तो और ये मत का अंतर इसलिए है क्योंकि 2014 में रूस ने क्रीमिया जो यूक्रेन का पार्ट था उसे अपने अधीन ले लिया है, उसका हथियार लिया है तो यूक्रेन से, और वो जो क्रीमिया के हिसाब से जो टेरिटोरियल सी बाउंड्री है वो उसे रूस की सीमा मानता है। तो इस वजह से इन दोनों के मत में अंतर है। साथ में ही रूस ने ब्रिटिश जहाज पर चेतावनी के रूप में बम फायर करने की वो इसका भी दावा दिया किया है, लेकिन ब्रिटिश सरकार ने इसका खंडन किया है। तो ये पूरी घटना है और यहाँ पे आप लोग जान सकते हैं यूक्रेन जो है नाटो संधि का सदस्य है और ब्रिटेन और अन्य नाटो सदस्य काला सागर में फ्री नेविगेशन को प्रमोट करने के लिए ये अपने जंगी जहाज यहाँ पे नेविगेशन के लिए लाते हैं। ठीक है, तो ये प्रमुख घटना है। अब हम लोग काला सागर के बारे में जान लेते हैं। काला सागर, ये देखो इसके बारे में, सी के बारे में, इनलैंड सी जो होता है उसके बारे में इंपॉर्टेंट क्या पूछा जाता है कि उसके जो बाउंड्री पर कौन कौन से देश स्थित है, और दूसरा ये होगा प्रमुख जो ये जल संधियाँ हैं उसके बारे में पूछा जाता है, और तीसरा वो बहुत ही अगर डीप में जाए तो वो पूछ लेता है कि कौन सी नदियाँ इसमें जा गिरती है। तो ये तीनों हम लोग इसमें कवर करेंगे। और एक और इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि ब्लैक सी को अनॉक्सिक सी, अनॉक्सिलिक सी जो है वो कहा जाता है। इसमें ऑक्सीजन की मात्रा, जो डिजॉल्व ऑक्सीजन की मात्रा है वो बहुत ही कम है। ठीक है, तो ये ये इंपॉर्टेंट फैक्ट है। अब आगे पढ़ते हैं कि सीमावर्ती देश कौन कौन से हैं। सीमावर्ती देश जो है वो छः देश हैं। इधर से देखेंगे, पहला है रोमानिया, फिर है बुल्गारिया और टर्की, फिर इधर से होगा जॉर्जिया, रशिया और यूक्रेन। तो ये छह देश इसके सीमावर्ती है जिसकी सीमा इसमें ब्लैक सी में लगती है। और ये वो है क्रीमियम, जो क्रीमिया है, क्रीमिया जो अब रूस के अधीन आ गया, तो यहाँ पे सी ऑफ अजोव में जो टकराव हुआ है वो इस वजह से हुआ है। ठीक है, अब आगे पढ़ लेते हैं कि कौन कौन सी स्ट्रेट जो है वो इंपॉर्टेंट है इसमें। यहाँ पे पहली है बॉस्फोरस। बॉस्फोरस जो है वो सी ऑफ मरमरा और ब्लैक सी को जोड़ती है। दूसरी है डार्डेनेलीस, ये सी ऑफ मरमरा, ये यहाँ पे है डार्डेनेलीस, सी ऑफ मरमरा और एजियन सी या फिर भूमध्य सागर, इनको जोड़ती है डार्डेनेलीस सी, डार्डेनेलीस स्ट्रेट। ठीक है, उसके बाद में क्रेच स्ट्रेट, क्रेच स्ट्रेट यहाँ पे है जो सी ऑफ अजोव को ब्लैक सी से जोड़ती है। ये तीन प्रमुख स्ट्रेट हो गई, जलसंधियाँ हो गई। अब तीन प्रमुख नदियां हैं जो इसमें गिरती हैं, वो है डॉन, डेन्यूब और नाइपर। ये तीनों नदियां इस काला सागर में अपना जल, इसके अलावा और भी नदियां हैं लेकिन ये इंपॉर्टेंट है हमारे पीसीएस एग्जाम की दृष्टि से। अब हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन है निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए। एक तरफ स्ट्रेट्स दे रखी है, दूसरी तरफ जो है किन सागरों को ये आपस में मिलाती है वो दे रखा है। तो पहला है क्रैच स्ट्रेट, एजियन सागर और काला सागर। दूसरा है बॉस्फोरस, मरमरा सागर काला सागर को जोड़ती है। तीसरा है डार्डेनलीस, ये अजोव सागर और काला सागर को। तो इनमें से हमें जो सही सुमेलित है उसको चुनना है। आप इस वीडियो को पॉज कर सकते हैं और इसका आंसर देने की कोशिश कर सकते हैं। मैं अब बताता हूं कि क्रैच स्ट्रेट जो हम लोगों ने यहाँ पे देखी है, ये है क्रैच स्ट्रेट, ये अजोव सागर और काला सागर को जोड़ती है, ना कि एजियन सागर और काला सागर। तो पहला हमारा गलत हो गया। दूसरा बॉस्फोरस, बॉस्फोरस जो है यहाँ पे सी ऑफ मरमरा यानी मरमरा सागर और काला सागर को जोड़ती है, तो ये सही है हमारा। तीसरा है डार्डेनलीस, ये अजोव सागर और काला सागर को नहीं बल्कि एजियन सागर और सी ऑफ मरमरा या काला सागर को जोड़ती है। तो ये तीसरा भी हमारा गलत हो गया। तो इसका आंसर जो होगा वो बी होगा, केवल दो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने जितने भी दोस्त हैं आपके वो जो पीसीएस एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं उन लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए। आगे भी ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। Thank you very much.